Measles measles का हमारे पास सबसे पहले जो इंक्यूबेशन पीरियड है वो होता है टेन टू ट्वेल्व डेज़ और ये हमारे पास आर एन ए वायरस कहलाता है। सबसे पहले हमारे पास जो मीज़ल का पेशेंट है ना, वो प्रेजेंट करेगा अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन होगा उसे कोई ना कोई। इसके अलावा उसमें कंजक्टिवाइटिस होएगा। अब जो हमारे पास कंजक्टिवाइटिस है ना, ये बहुत कम डिजीज़ में एक इन्फेक्शियस मोनोन्यूक्लियोसिस में आता है, पर्ट्यूसिस में आता है बच्चों में, और इसके अलावा मीजल्स में होता है। ये इसका एक इंपॉर्टेंट डिफ्रेंशिएटिंग पॉइंट है। इसके अलावा पेशेंट कफ के साथ प्रेजेंट कर सकता है, राइनोरिया हो सकता है, मतलब अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक के साथ इन्फेक्शन के साथ राइनोरिया। इसके अलावा नेज़ल डिस्चार्ज होगा। अब इसमें एक इंपॉर्टेंट फीचर है कि मैक्यूलर पेपुलर रैश होता है पेशेंट को, और सबसे पहले जो होते हैं ना वो नेक और फेस पे प्रेजेंट करते हैं, फिर वो पेरिफेरीज में जाते हैं जैसे बॉडी और बाकी आर्म्स वगैरह पे, और जब तक वो बॉडी और आर्म्स वगैरह पे जाते हैं तब तक वो डिसअपियर हो जाते हैं नेक और फेस से। अब एक होते हैं कोप्लिक स्पॉट्स। अब ये इसका एक इंपॉर्टेंट फीचर है, और ऑन बकल म्यूकोजा होते हैं, यानी वहाँ पे एरिथीमा हुआ होता है बकल म्यूकोजा पे, और वहाँ पे वाइट स्पॉट्स होते हैं जिन्हें हम कोप्लिक स्पॉट कहते हैं, जो मीज़ल का इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अब मीज़ल के पेशेंट में जो कफ होता है वो बार्किंग टाइप होता है, और इसके अलावा ये नाइट टाइम पे ज़्यादा होता है, कोराइजा की हिस्ट्री हो सकती है, और रेड आइज जो हमने पहले बताया कंजक्टिवाइटिस होता है। टेम्परेचर जो होता है इसमें हाई ग्रेड फीवर होता है। अब इसकी स्टेजेस में डिवाइड करते हैं मीजल्स को, वो एक होती है इंट्यूबेशन स्पेस स्टेज होती है, फिर होती है प्रोडोमल स्टेज और मैकुलोपेपुलर रैश। सबसे पहले ये इंट्यूबेशन स्टेज आती है, फिर प्रोडोमल स्टेज में कोप्लिक स्पॉट्स बनते हैं, सर्वाइकल लिम्फेडिनोपैथी हो जाती है और स्प्लीनोमेगाली हो जाती है साथ में। मैकुलोपेपुलर रैश में के साथ हाई ग्रेड फीवर हो जाता है इसे थर्ड स्टेज पे जाके। अब यहाँ पे जो है ना इस जो मैकुलोपेपुलर रैश है ये बिहाइंड the ears और हेयर लाइन पे ज़्यादा प्रोमिनेंट होता है मीजल्स के पेशेंट में। कफ अगेन वही बात आ गई, बार्किंग और हार्श होती है। इसके अलावा जो हेमरेजिक मीजल्स हैं और ब्लैक मीजल्स भी कहते हैं इन्हें हम। अब इसमें क्या होता है कि ब्लीडिंग स्टार्ट हो जाती है नोज़ से, माउथ से, और इसके अलावा बॉडी के पे ब्राउन पैचेस वगैरह बनना स्टार्ट हो जाते हैं। अब सबसे पहले हम देख लेते हैं इसके लिए इन्वेस्टिगेशन क्या क्या कराएंगे। सबसे पहले इसमें हम वो सीबीसी करा लेंगे, डब्ल्यूबीसी इसमें कम हुए होते हैं, लिम्फोसाइटोसिस हुआ होता है। इसके अलावा इसका सारा डायग्नोसिस क्लिनिकल होता है, जिसमें हमें मैकुलोपेपुलर रैश मिलेंगे, कॉप्लिक स्पॉट्स मिल जाएंगे ऑन बकल म्यूकोजा। इसके अलावा अब इसमें multi nucleated giant cell in smear of the nasal mucosa, अगर हम नेजल म्यूकोजा की स्मेयर लेंगे तो वहाँ पे मल्टी न्यूक्लिएटेड जायंट सेल्स होंगे। वायरस आएगा हमारे पास टिश्यू कल्चर में अगर हम कराएंगे तो लिम्फोसाइटोसिस होएगी और लंबर पंक्चर पे प्रोटीन इंक्रीज हुआ होगा, लिम्फोसाइट्स इंक्रीज हुए होंगे और ईईजी सुप्रेशन बर्स्ट पैटर्न आएगा उस पर। ये सारे हमारे पास इसके इन्वेस्टिगेशन पॉइंट्स थे कि हम इसकी इन्वेस्टिगेशन कैसे करेंगे। अब हम देखते हैं हम मीज़ल को ट्रीट कैसे करेंगे।
सबसे पहले तो ई पी I schedule में हमारे पास मीज़ल की जो वैक्सीन है ना, वो हम नाइन्थ और फिफ्टीन मंथ पे कराते हैं ज़ीरो पॉइंट फाइव एम एल हम डोज देते हैं सबक्यूटेनियसली। इसके अलावा अगर फॉर एग्जांपल एक बच्चे को Measles हो गए हैं तो हम कैसे ट्रीट करेंगे, सपोर्टिव मेजर लेंगे, गुड नर्सिंग करेंगे और इसका कोई एंटीवायरल इसके लिए स्पेसिफिक नहीं है। इसके अलावा जो टेम्परेचर है हमारे पास उसके लिए हम एंटी पायरेटिक्स दे देंगे, पैरासीटामोल, आइबुप्रोफेन दे देंगे, सिडेटिव, बेड रेस्ट और आईवी फ्लूइड्स और एंटी माइक्रोबियल्स। अब ये जो यहाँ तक ट्रीटमेंट है ना, ये आप किसी भी Infectious Disease के ट्रीटमेंट में लिख सकते हैं क्योंकि ये एक जनरल ट्रीटमेंट है। इसके अलावा गैमा ग्लोबुलिन दे सकते हैं, स्टीराइड्स। अब ये जो Measles है ना, इसका एमसीक्यू भी आता है, इसमें हम विटामिन ए देते हैं, मतलब Measles के हमेशा पेशेंट को हम विटामिन ए देंगे। इसके अब डोजेज हैं फिफ्टी थाउजेंड देते हैं सिक्स मंथ के पेशेंट में और सिक्स टू ट्वेल्व मंथ में हम हंड्रेड थाउजेंड पे चले जाते हैं और अबव ट्वेल्व मंथ हम टू हंड्रेड थाउजेंड पे चले जाते हैं। अब इसकी two doses twenty eight days apart देते हैं आप मीज़ल वैक्सीन की और measles immunoglobulin zero point two five milligram पर के जी देते हैं और हाइजीन्स को इम्प्रूव करते हैं और डोंट टच आइज, नोज़ और mouth, wash your hand properly. और ये अगेन वही है कि हमने जो इसकी वैक्सीन यहाँ पे दी है ज़ीरो पॉइंट फाइव एम एल हम इसे देते हैं नाइन्थ और ट्वेल्थ मंथ पे ई पी आई स्केड्यूल के अकॉर्डिंगली मीज़ल वैक्सीन।